दोस्तों जैसे कि आपको बताओगा पिछले कुछ गंटूस है मोसम उबाग के तरब से लगातार इस वीपर जोई चकरवाती तुफान को लेकर चेतावनी जारी की जारी है इसे बीच गुजरात और मुंबई के तटिये इलाकों में इस चकरवाती तुफान ने तमाही मचाना सुरू कर दिया कई लोगों की जान चले गए और हजारों लोगों को दूसरी जगाँ पर भी सिप्ट किया गया आईए देखते हैं वीपरजोई चकरवात तुफान के लेटेस्ट न्यूस अपडेट इस मोसम समाचार के वीडियो में दोस्तों मोसम उबाग के तरब से एक नक्सा जारी किया गया आप देख सकते हैं और इसमें मोसम उबाग ने बताया कि ये चकरवात तुफान किस रूट पर आगे बढ़ रहा है और इसके चलते ना सर्फ भारत में बलकि कुछ पडोस्ती देशों में भी चेतावनी जारी की गई है सुले जून तक यानि अगले दो-तीन दिन तक तुफान का असर देखने को मिलेगा विपर जोई तुफान को लेकर परसासन पहले से अलट मोड पर है लोगों को भी सतरक रहने की हिरायत दिये हैं विपर जोई से पहले गुजरात मुंबई के तटी अलाकों में आनदी और बारिस आई जिसके चलते मुंबई भूज और राजकोर्ट में साथ लोगों की जान चली गी गुजरात के साथ जिलों से 21,000 लोगों को सुरक्षित स्तानों पर पहुँचाया गया यहां से निकाल कर हालांकि विपर जोई की रब्तार थोड़ी गटी है लेकिन अभी भी 157 किलोमडर परतिगंटा की रब्तार से यह तूफान आगे बढ़ रहा है गुजरात में यह तूफान तबाही ला सकता है और आसपास के अन्य राजू में भी इसका असर तेज आधी तूफान के रूप में देखने को मिलेगा इंडिन डेलवे ने भी इस तूफान के चलते काफी ट्रेनू को रद कर दिया है यह देखें आप इस तूफान के कुछ अलग-अलग तस्वीरें यह मुंबई के जूहू बीच पर रेड अलट के लिए यह फ्लेग लगाए गया है मचुवारों को भी समुदरी इलाकों में नजा आने की सला दी गई गई है ताकि अगर कोई की नारे पर आजाए तो उसको अलट किया जा सके यह तस्वीर है गुजरात के द्वारका में तूफान के चलते टेज हवाएं और हाइट उड़ते हुए कुछ तस्वीरें आप देख सकते हैं यह वीडियो है द्वारका के पास अरब सागर में पेट्रोलिंग कर रहे कोस्ट गार्ड के शिप का तो कुछ यूँ अपडेट चलना दोस्तों आभी वीपर जोई तूफान का विसे आप भारत के कौन से राज़िम रहते मुझे नीचे कमेंट करके बताईएगा ताकि मैं आपके राज़िक की समचार भी आपके मूबाइल तक पहुचा दूँगा इस वीडियो को लाइक और शेयर करना डीलस न्यूज चैनल को सस्क्राइब करके बेल आइकोन जरूर दबा देना ताकि आप ऐसी ही काम की महतबन न्यूज अपडेट हमेसा देख पाएंगे जै हिंद जै बारत वंदे मात्रम